का सबस्क्राइब कि टापिक में हम बात करेंगे पुल डाउन लॉकि जोए जोपां जब आप ऊपर से इसको स्वेप करते हैं जहां पर आप अपने इंटरनेट को आउंड करते हैं या आप अपनी रिंग वेब राइट या साइलेंट के लगाते हैं तो दोस्तो वहां पर एर मिक जाना डरोरी है कि सको ऑफ कैसे करते है हाला कि आपका क्वी दूश्य नुक्सामत नहीं लेकिन आपका जो होता है तो चली यह हम आपको बताते हैं इसके बादें पुरी जान कर रहें on है तो सबसे पहले आप को जाना है फूंड की सेटिंग में फोन की सेटिंग में जाने बाद अब आपको निचे की और स्क्रॉल करना है यहां पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन एंड इस्टेटस वार है इस पर आपको क्लिक करना है इस पर क्लिक करने बाद अब आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है pull down on lock screen to access notification drawer ठीक है यह आपका on है यहां पर blue tick लगा हुआ है अब आपको क्या करना है actually यह होता कि हुआ है जब आपकी lock screen होती है आप जब उपर से इसको ऐसे draw करते हैं नीचे की और pull down करते हैं तो आपके सामने यह option अज़र आते हैं यहां पर आप देख सकते हैं जैसे के screenshot है mobile है ring है ठीक है screen recorder जो भी है और अगर आप चाहते हैं कि इसको off कर तो इसको बंद करने का तरीका यह है कि आपका जो blue tick on है इसको आपको off कर देना है तो चलिए मैं इसको यहां पर off कर देता हूं अब off करने पर यह होगा जब आपकी lock screen होगी जब आप उपर से इसको pull down करेंगे यानि की उपर से नीचे की और खीचेंगे तो आपको यहां पर कोई option नजर नहीं आएगा जैसे कि मालो जैसे कि यहां पर आपका mobile data screenshot ring जो भी चीज़ नजर आ रही है वो आपको show नहीं होगी जब आपका lock screen होता है तो आप यहां पर shortcut चीज़े यूस कर सकते हैं तो इसका फाइदा यह है आपकी कोई चीज़ कोई यूस नहीं कर सकता है और ना कोई आपका data यूस कर सकता है ना mobile hotspot आज के लिए सिर्फ इतना है थैंक्यू फार वाचिंग